नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका D11 teams YouTube channel में। आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे ICC T twenty World Cup 2024 यानी वुमेन्स का जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 है उसके दूसरे मैच की dream11 team और dream11 prediction के बारे में। देखो दोस्तों, जो दूसरा मैच है वो खेला जाएगा पाकिस्तान वुमेन और श्रीलंका वुमेन के बीच, और इस वीडियो के अंदर हम यहाँ पे पाकिस्तान वुमेन और श्रीलंका वुमेन के हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखेंगे, जिसकी मदद से आप अच्छी खासी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हो। तो अगर आपको अच्छी टीम बनानी है तो सबसे पहले इस वीडियो को पूरा याद से देखिएगा। दूसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपको यहाँ पे ना हर रोज ऐसी वीडियोज मिलती रहेगी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की। हर दिन दो दो मैच होंगे और हर दिन हम वीडियो कवर करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब याद से कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों ये वाला मैच खेला जाएगा Sharjah क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर 3 अक्टूबर को शाम को सात बज के तीस मिनट पे, यानी आज शाम को सात बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। अब देखो दोस्तों, सबसे पहले Sharjah क्रिकेट ग्राउंड की पिच रिपोर्ट देख लेते हैं। देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर वुमेन टी ट्वेंटी के 10 मैचों में से 5 मैच पहले बैटिंग और 5 मैच सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे स्कोर पैटर्न की, तो 8 मैचों में स्कोर 150 से नीचे बना है, 2 मैचों में स्कोर 150 से 169 के बीच में बना है इस ग्राउंड के ऊपर। अब देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर अगर हम लास्ट के मैचेस की बात करें ना, तो 2017 में खेले गए थे लास्ट के मैचेस, जिनके अंदर आप देख सकते हो ये सारे के सारे मैच है ना, ये पाकिस्तान और किसके बीच खेले गए थे, न्यूजीलैंड के बीच खेले गए थे एक सीरीज के अंदर, जिसमें आप देख सकते हो पाकिस्तान ने 89 रन बनाए, न्यूजीलैंड ने 93 रन बना के 7 विकेट से मैच जीत लिया, 8 विकेट फास्ट बॉलर 1 विकेट स्पिनर को मिला। उसके बाद वाले मैच में न्यूजीलैंड ने 126 रन बनाए, पाकिस्तान 84 रन बना पाई, जिसमें 6 विकेट फास्ट बॉलर और 5 विकेट स्पिनर को मिले। तो ऐसे आप इन मैचों का रिकॉर्ड देख सकते हो। अगर आप इन मैचों के रिकॉर्ड के बेसिस पे जाओ ना, तो यहाँ पे 89 रन बने, यहाँ पे 126 रन बने, यहाँ पे 150 रन बने, यहाँ पे एक रन बने, यानी कुछ मैचों में लो स्कोरिंग गया, कुछ मैच हाई स्कोरिंग भी गए हैं। बाकी इन चार मैचों में 20 विकेट फास्ट बॉलर और 20 विकेट स्पिनर को मिले हैं। अगर इस रिकॉर्ड के बेसिस पे जाएं तो आप एक बैलेंस पिच मान के चल सकते हो। लेकिन आप एक चीज ध्यान रखना कि वुमेन के जितने भी मैच होते हैं ना, उनके अंदर स्पिनर का डोमिनेशन आपको देखने को मिलता है। स्पिनर गेम में आते हैं और कभी कभार स्पिनर डेथ ओवर में बॉलिंग करने भी आ सकते हैं। तो ऐसे में आप एक बैलेंस पिच मान के चलिएगा, लेकिन थोड़ा सा अपर एज स्पिनर का मान के चल सकते हो, या फिर आप स्पिनर को कप्तान या वाइस कप्तान बना के चल सकते हो। खासकर ऑलराउंडर को भी आप कप्तानी वाइस कप्तानी दे सकते हो। बाकी ये चीज ध्यान रखना, वैसे तो यहाँ पे क्या है कि बैलेंस पिच है, लेकिन स्पिनर का थोड़ा अपर एज देखने को मिलता है वुमेन के मैचों के अंदर, तो यहाँ पे आप स्पिनर के ऊपर थोड़ा फोकस करके चल सकते हो। बाकी अगर टॉस होने के बाद पिच के रिगार्डिंग कोई और इन्फॉर्मेशन आती है तो वो मैं आपको बाद में टेलीग्राम के ऊपर डिस्कस कर लूंगा। अब टेलीग्राम क्या है, टेलीग्राम पे हमारा चैनल है और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में हमारे चैनल का लिंक मिलेगा। आपको जस्ट उस लिंक के ऊपर क्लिक करना है और बिल्कुल फ्री में टेलीग्राम के ऊपर हमारा चैनल ज्वाइन कर लेना है। D11 teams के नाम से चैनल है। 70,000 प्लस बंदे हमारे से जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाओ। आपको टॉस होने के बाद पिच रिपोर्ट प्रोवाइड कर जाती है, प्लेइंग 11 क्या रहती है वो बताई जाती है, टीम्स क्या रहेगी वो बताई जाती है, कप्तान वाइस कप्तान के बेस्ट चॉइस कौन रह सकते हैं वो भी बताया जाता है। आपकी काफी सारी मदद होगी। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल यहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। अब देखो दोस्तों, दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में बात कर लेते हैं। दोनों टीमों ने अब तक 18 हेड टू हेड मैच खेले, जिसमें 10 मैच जीते हैं पाकिस्तान वुमेन की टीम ने और 8 मैच जीते हैं श्रीलंका वुमेन की टीम ने। अगर आप रिसेंट फॉर्म की बात करो ना, तो देखो रिसेंट के फॉर्म के बेसिस पे श्रीलंका वुमेन थोड़ी स्ट्रॉन्ग टीम है as compare to Pakistan women, लेकिन हेड टू हेड के बेसिस पे डेफिनेटली यहाँ पे पाकिस्तान वुमेन का दबदबा आपको देखने को मिलता है। बाकी श्रीलंका वुमेन ने लास्ट के 5 में से 4 मैच जीते हैं। वहीं अगर हम बात करें पाकिस्तान वुमेन की तो लास्ट के 5 में से मात्र 2 मैच जीते। मेरे को पर्सनली लग रहा है कि श्रीलंका वुमेन इस मैच में कमाल कर सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान को भी आप कम आंकने की गलती मत कीजिएगा। अब सबसे पहले हम देख लेते हैं श्रीलंका वुमेन की आपको क्या प्लेइंग 11 देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, श्रीलंका वुमेन की तरफ से अगर हम बात करें तो यहाँ पे चमारी अट्टापट्टू और विस्मी राजपक्षा आपको ओपनिंग करते हुए दिख सकती है। 3 नंबर पे हर्षिता माधवी आपको बैटिंग करते हुए दिख सकती है। ये 3 प्लेयर होगी टॉप ऑर्डर की बैट्समैन। एक चेंज ये भी हो सकता है कि विस्मी राजपक्षे और हर्षिता माधवी ओपनिंग करने आए और 3 नंबर पे चमारी अट्टापट्टू बैटिंग करने आए, यानी बैटिंग ऑर्डर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की अगर हम बात करें तो कविसा दिलेरी, नीलाक्षी डिसिल्वा, अनुष्का संजीवनी और हसनी परेरा तक बैटिंग कर लेती है। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो इनोसी प्रियदर्शनी एक बॉलर, इनोका रणवीरा दूसरी बॉलर, सुगंधिका कुमारी तीसरी बॉलर, उद्देशिका प्रबोधनी चौथी बॉलर, उसके अलावा कविसा दिलेरी पांचवी बॉलर और चमारी अट्टापट्टू आपको छठा बॉलिंग ऑप्शन इनकी तरफ से देखने को मिल सकता है। और अगर पिच के अंदर स्पिनर को मदद होती है ना, तो ऐसे में कविसा दिलेरी एक ऐसी बॉलर है जो डेथ ओवर में बॉलिंग करने भी आ सकती है। इस मैच के अंदर 60% लोग चमारी अट्टापट्टू को कप्तान बना के चल रहे हैं। थोड़ा बहुत रिस्क लो तो कविसा दिलेरी के ऊपर भी सीवीसी का आप रिस्क ले सकते हो। बाकी हाई चांस है इनकी तरफ से आपको यही प्लेइंग 11 देखने को मिलेगी। अगर इसके अंदर किसी भी एक या दो प्लेयर का चेंज होता है तो वो मैं आपको बाद में टेलीग्राम के ऊपर अपडेट कर दूंगा। अब देखो दोस्तों, इनके प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। सबसे पहले नाम है Chamari Athapaththu, lefty batsman off break spinner, सतानवे परसेंट सिलेक्शन है। रिसेंट फॉर्म एक रन एक विकेट, उनतालीस रन जीरो विकेट, सत्तर रन दो विकेट, पंद्रह रन एक विकेट। हेड टू हेड के अंदर तेरह मैचों में दो सौ पचहत्तर रन है, इक्कीस के एवरेज से और कोई विकेट नहीं है। इस ग्राउंड के ऊपर तीन मैचों में पचहत्तर रन है, पच्चीस की एवरेज से। देखो हेड टू हेड में तो रिकॉर्ड थोड़ा खराब है, उस बेसिस पे अगर आप ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लोगे आपकी मर्जी है, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि एक तो ओपनिंग करने आती है, दूसरा ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी करती है, तो ड्रीम टीम में तो अपनी जगह बना ही लेगी। अगर आप रिस्क लो तो आप कप्तान वाइस कप्तान बनाना अवॉइड कर सकते हो, टीम में रखने की कोशिश कीजिएगा। बाकी अगर आप अल्ट्रा पुल्ट्रा रिस्क लेने के मूड में हो तो आप हेड टू हेड रिपोर्ट देख के यहाँ पे चल सकते हो। बाकी मैं इसको टीम में लेके चलने वाला हूँ। दूसरी प्लेयर हमारे पास इनकी तरफ से है विस्मी राजपक्षे, राइटी बैट्समैन है, इक्कीस परसेंट सिलेक्शन है। रिसेंट फॉर्म दो चौदह एक तीस एक जीरो। देखो रिसेंट फॉर्म कोई खास नहीं है, हेड टू हेड के अंदर दो मैचों में जीरो रन है। इस ग्राउंड के ऊपर कोई मैच नहीं खेला और टी ट्वेंटी के अंदर तिरालीस मैचों के अंदर सात सौ बीस रन है, इक्कीस के एवरेज से।
रिकॉर्ड थोड़े खराब है, लेकिन रिसेंटली ओडीआई सीरीज खेली थी इसने आयरलैंड वुमेन के खिलाफ, उसमें एक मैच में सेंचुरी लगाई थी। तो वनडे के बेसिस पे इस प्लेयर को मैं टीम के अंदर लेके चलने वाला हूं, मेरी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर। अगर आप इस प्लेयर को ड्रॉप करो ना विस्मी रा-, राजपक्षा को, तो आप इसकी जगह पाकिस्तान की सिद्रा अमीन को ले सकते हो, उसके बारे में आपको आगे बताऊंगा। उसके बाद मेरे पास इनकी तरफ से है हर्षिता माधवी, लेफ्टी बैट्समैन, इक्यावन परसेंट सिलेक्शन है, रिसेंट फॉर्म नौ उनतीस चार अठारह तैंतीस डिसेंट फॉर्म है, हेड टू हेड के अंदर सोलह का एवरेज है। इस ग्राउंड के ऊपर कोई मैच नहीं खेला और ओवरऑल पैंसठ इनिंग के अंदर सोलह सौ इक्यावन रन है, बत्तीस के एवरेज से। ये सेफ ऑप्शन है, इसको मैं टीम के अंदर लेकर चलूंगा। उसके बाद मेरे पास इनकी तरफ से है Kavisha Dilhari, righty batsman off break spinner, तिरानवे परसेंट सिलेक्शन है। रिसेंट फॉर्म की अगर हम बात करें तो सत्ताईस रन जीरो विकेट, इक्यावन रन जीरो विकेट, नौ रन जीरो विकेट और तीस रन दो विकेट। हेड टू हेड के अंदर छह मैचों में बयालीस रन है दस के एवरेज से और छह मैचों में आठ विकेट है, यानी एक पॉइंट दो विकेट पर मैच का एवरेज है ऑलमोस्ट इसका। अगर आप यहाँ पे कविशा दिलहारी और चमारी अट्टापट्टू को कंपेयर कर रहे हो ना, तो यहाँ पे कविशा दिलहारी के हेड टू हेड के ज्यादा अच्छे रिकॉर्ड है as compare to Chamari Athapaththu. बाकी मैं कविशा दिलहारी को भी टीम के अंदर लेके चलने वाला हूँ। उसके बाद मेरे पास है नीलाक्षी डिसिल्वा, राइटी बैट्समैन, चौबीस परसेंट सिलेक्शन है। देखो नीलाक्षी डिसिल्वा थोड़ी नीचे बैटिंग करने आती है। अगर आपको लगे कि यहाँ पे आप श्रीलंका के टॉप ऑर्डर के दो तीन बैट्समैन, जैसे मान लेते हैं आपने विस्मी गुणरत्ने को ड्रॉप कर दिया और आपने हर्षिता माधवी को ड्रॉप कर दिया, इन दोनों को ड्रॉप करके आप रिस्क लो ना, तो यहाँ पे चमारी अट्टापट्टू, उसके साथ साथ कविशा दिलहारी, उसके साथ साथ नीलाक्षी डिसिल्वा को ले सकते हो। बाकी अभी तक मैं फोकस करके इस पर नहीं चल रहा हूँ, लेकिन आप अनुष्का संजीवनी को याद से ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग के अंदर। अनुष्का संजीवनी को ट्राई करने का मकसद क्या है कि रिसेंट फॉर्म थोड़ी खराब है, लेकिन हेड टू हेड के अंदर सत्ताईस का एवरेज है और प्लस पॉइंट क्या है कि विकेट कीपिंग करेगी, उसके एक्स्ट्रा पॉइंट देगी और कभी कभार ये प्लेयर है दो तीन कैच स्टंप लेके ड्रीम टीम में अच्छी खासी जगह बनाने के साथ साथ वाइस कप्तान भी बन जाती है। उसके बाद हमारे पास है हसनी परेरा, लेफ्टी बैट्समैन, पांच परसेंट सिलेक्शन है, प्लेयर काफी अच्छी लेकिन बैटिंग थोड़ा नीचे करने आती है ना, तो मैं ज्यादा ध्यान देके नहीं चल रहा। उसके बाद Udeshika Prabodhani, left arm medium pacer, बयासी परसेंट सिलेक्शन है। रिसेंट फॉर्म की अगर हम बात करें तो दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, दो wicket, zero wicket. Head to head के अंदर ग्यारह मैचों में नौ विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में दो विकेट है, इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में दो विकेट है। इस प्लेयर के रिकॉर्ड अच्छा है, ये प्लेयर आपके लिए एक सेफ ऑप्शन है। उसके बाद हमारे पास है Sugandika Kumari, left arm orthodox spinner, बहत्तर परसेंट सिलेक्शन है, सेफ ऑप्शन है, इसको मैं टीम के अंदर लेके चलूंगा। उसके बाद Inoka Ranaweera, left arm orthodox spinner, चार परसेंट सिलेक्शन है। इनोका रनावीरा का सिलेक्शन मात्र चार परसेंट है, लेकिन लास्ट के चारों के पांचों मैचों में हर मैच में इस प्लेयर ने ड्रीम टीम में जगह बनाई है। हेड टू हेड के अंदर नौ मैचों में ग्यारह विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर तीन मैचों में छह विकेट है, दो विकेट पर मैच का एवरेज। इनोका रनावीरा एक ऐसी प्लेयर जो आउट ऑफ द बॉक्स कप्तान वाइस कप्तान भी बन सकती है। देखो रिस्क तो होता है फैंटेसी के अंदर, लेकिन मैं रिकॉर्ड के बेसिस पे देख रहा हूँ। हेड टू हेड के अंदर नौ मैचों में ग्यारह विकेट, इस ग्राउंड के ऊपर तीन मैचों में छह विकेट, तिहत्तर इनिंग के अंदर पिचासी विकेट। रिकॉर्ड तो कमाल गया ना, तो रिकॉर्ड के बेसिस पे टीम के अंदर रखना पड़ेगा।
उसके बाद हमारे पास है Inosa Priyadarshini, off break spinner, पच्चीस परसेंट सिलेक्शन है, ये सेफ ऑप्शन, इसको मैं टीम के अंदर लेके चलूंगा। तो ये आपको श्रीलंका वुमेन के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। कुछ बेंच वाले प्लेयर देख लेते हैं, ये बेंच वाले प्लेयर अगर इनमें से कोई खेलेगी तो उसके बारे में आपको बाद में टेलीग्राम पे बता दूंगा। अंचनी कुलासूर्या खेल सकते हैं, अगर पिच के अंदर पेसर को थोड़ा मदद होती है ना, उस केस में अंचनी कुलासूर्या और अम्मा कंजना में से कोई एक खेल सकती है, जो भी खेलेगी वो क्रूशियल रह सकती है अगर पिच के अंदर फास्ट बॉलर को थोड़ी मदद होती है तो ये चीज ध्यान रखना। अब देखो दोस्तों हम पाकिस्तान की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। देखो भाइयों पाकिस्तान की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देखें उससे पहले एक बार आपको फिर से कहूंगा कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में हमारे टेलीग्राम का लिंक मिलेगा और आपको उस लिंक के ऊपर क्लिक करना है और टेलीग्राम का चैनल याद से ज्वाइन कर लेना है। टॉस होने के बाद पिच रिपोर्ट आती है, प्लेइंग इलेवन आती है, टीम्स आती है, सब कुछ आपको बिल्कुल फ्री में टेलीग्राम के ऊपर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम यहाँ से ज्वाइन कर लो। अब हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान की तरफ से गुल्ला फिरोजा और मुनीबा अली ओपनर, तीन नंबर पे सिदरा अमीन आपको बैटिंग करते हुए दिख सकती है। ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के बैट्समैन। मिडिल ऑर्डर की अगर हम बात करें तो निदा दार, सदाफ शम्स, आलिया रियाज और फातिमा सना तक मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करेगी। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो सादिया इकबाल एक बॉलर, नसरा संधू दूसरी, डायना बेग तीसरी, तूबा हसन चौथी, फातिमा सना पांचवी और निदा डार आपको छठा बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिल सकती है। कभी कभार एक आधे ओवर की बॉलिंग आलिया रियाज भी कर लेती है। बाकी इनकी तरफ से आपको यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी। कोई चेंज और होता है तो वो मैं आपको बाद में टेलीग्राम के ऊपर अपडेट तो कर ही दूंगा। अब देखो दोस्तों इनके प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। सबसे पहले प्लेयर है गुल्ला फिरोज, राइटी बैट्समैन, बासठ परसेंट सिलेक्शन है। रिसेंट फॉर्म सत्रह, चौदह, अठारह, दस, जीरो, पच्चीस, बासठ, सत्तावन, पांच। लास्ट के सात आठ मैचों में दो फिफ्टी, बाकी मैचों में फ्लॉप रही है। हेड टू हेड के अंदर नौ का एवरेज है तीन मैचों के अंदर। तो इस बेसिस पे आप चाहो तो आप ग्रैंड लीग की कुछ टीमों में मौका दे सकते हो, स्मॉल लीग में मौका दे सकते हो, क्योंकि बासठ परसेंट सिलेक्शन है। उसके बाद मेरे पास इनकी तरफ से है Muneeba Ali, lefty batsman, wicket keeper, चौरानवे परसेंट सिलेक्शन है। ये बैटिंग करने के साथ साथ विकेट कीपिंग करेगी और सेफ ऑप्शन है टीम में रखने लायक, इसको मैं टीम के अंदर लेके चलूंगा। हेड टू हेड के अंदर भी उन्नीस का एवरेज कैरी करती है। उसके बाद मेरे पास है सिद्रा अमीन, राइटी बैट्समैन, उन्नीस परसेंट सिलेक्शन। ये खिलाड़ी रहेगी आपके लिए एक ट्रम्प खिलाड़ी ग्रैंड लीग की। रिसेंट फॉर्म है दस, चार, सैंतीस, अट्ठाईस, चार, दस, पच्चीस, छब्बीस, ग्यारह, नौ। डिसेंट फॉर्म है, ना अच्छी ना खराब, लेकिन हेड टू हेड के अंदर आठ का एवरेज, इस ग्राउंड के ऊपर तेरह का एवरेज। ये रिकॉर्ड भी थोड़े डिसेंट है, ज्यादा खराब है, लेकिन इस प्लेयर को आप ग्रैंड लीग में आज से मौका दीजिएगा। कभी कभार ये प्लेयर चालीस पचास रन बना के चली जाती। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से है निदा डार, जो कि righty batsman, off break spinner, पिचानवे परसेंट सिलेक्शन, सेफ ऑप्शन, कप्तानी वाइस कप्तानी का ऑप्शन है। रिसेंट फॉर्म चौदह रन एक विकेट, चालीस रन जीरो विकेट, बारह run zero wicket, उनतीस run zero wicket. Head to head के अंदर बारह का बैटिंग एवरेज और सोलह विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर उन्नीस का बैटिंग एवरेज और तीन विकेट है। काफी एक्सपीरियंस प्लेयर है, इसको मैं टीम में लेकर चलूंगा और चाहो तो कप्तान वाइस कप्तान भी बना सकते हो, बिल्कुल सेफ ऑप्शन है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से है सदाफ शम्स, राइटी बैट्समैन, एक परसेंट सिलेक्शन है, थोड़ी नीचे बैटिंग करने आती है। और रिकॉर्ड की अगर हम बात करें तो लास्ट के पांच छह मैचों में आप देख लो, एक मैच में पैंतीस रन बनाए, कोई खास रिकॉर्ड भी नहीं।
उसके बाद हमारे पास है Aliya Riaz, righty batsman, right arm medium pacer, तेरह परसेंट सिलेक्शन है। रिसेंट फॉर्म दस रन जीरो विकेट, दस रन आठ रन सत्रह रन बावन रन सोलह रन छह रन, थोड़ी बहुत बॉलिंग कर सकती है। अगर ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लो तो आपकी मर्जी, स्मॉल लीग में ड्रॉप करके चलेंगे हम। उसके बाद हमारे पास है Fatima Sana, righty batsman, right arm medium pacer, छियासी परसेंट सिलेक्शन है, कप्तान है इनकी टीम की। रिसेंट फॉर्म की अगर हम बात करें तो सत्रह रन जीरो विकेट, बीस रन जीरो विकेट, सत्ताईस रन जीरो विकेट और सैंतीस रन। बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगी तो मैं इसको टीम के अंदर लेके चलूंगा। लेकिन उसके बाद हमारे पास है तूबा हसन, जो कि एक लेग ब्रेक स्पिनर है और मात्र चार परसेंट सिलेक्शन। अब तूबा हसन का सिलेक्शन इसलिए कम है कि रिसेंटली पाकिस्तान की टीम ने कुछ मैच खेले थे टी ट्वेंटी, जिनके अंदर तूबा हसन कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाई थी। लेकिन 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 हेड टू हेड के अंदर छह मैचों में सात विकेट है, यानी ऑलमोस्ट एक विकेट पर मैच का एवरेज है इसका श्रीलंका के खिलाफ। मात्र चार परसेंट सिलेक्शन वाले प्लेयर आपके लिए ट्रंप रह सकती है। सिर्फ और सिर्फ रिसेंट के कुछ मैचों में फ्लॉप हुए, उसके अलावा ऑलमोस्ट पहले हर मैच में परफॉर्मेंस देती थी ये प्लेयर, तभी तो तीस इनिंग के अंदर चौबीस विकेट है। ध्यान रखना ग्रैंड लीग की ट्रंप रह सकती, कभी कभार गुच्छे में दो तीन विकेट निकाल के जा सकती, कप्तान वाइस कप्तान बन सकती। उसके बाद हमारे पास है Diana Baig, right arm medium pacer, तीन परसेंट सिलेक्शन है। रिसेंट फॉर्म थोड़ी खराब है, इस वजह से सिलेक्शन थोड़ा कम है। अगर आप ग्रैंड लीग में मौका देना चाहो तो आपकी मर्जी है। उसके बाद Nashra Sandhu, left arm orthodox spinner, साठ percent selection, head to head के अंदर छह मैचों में पांच विकेट, इस ग्राउंड के ऊपर तीन मैचों में दो विकेट, सेफ ऑप्शन है, टीम में रखना पड़ेगा। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Sadia Iqbal, left arm orthodox spinner, नब्बे परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट के सात आठ मैचों में एक मैच छोड़ दो, हर मैच विकेट निकाले है। हेड टू हेड में चार मैचों में छह विकेट है, बिल्कुल सेफ ऑप्शन है, इसको भी हमें टीम में रखना पड़ेगा। ये पाकिस्तान के आपको सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। कुछ बेंच वाले प्लेयर देख लेते हैं, ये बेंच वाले प्लेयर है, अगर इनमें से कोई और प्लेयर खेलता तो वो मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे बता दूंगा। ओमाइमा सोहेल एक अच्छी प्लेयर अगर खेलती तो, बाकी अगर कोई नया प्लेयर खेलेगा उसके बारे में आपको बाद में टेलीग्राम के ऊपर अपडेट कर दूंगा। अब देखो दोस्तों हम टीम की बात कर लेते हैं, उससे पहले आपको बता दूं कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम यहाँ से ज्वाइन कर लेना, फाइनल टीम आपको वहीं पे मिलेगी। अब टीम की अगर हम बात करें तो यहाँ पे मैंने विकेट कीपर में मुनीबा अली को लिया है, बैटिंग में हर्षिता समरविक्रमा और वी राजपक्षे को लिया है, ऑलराउंडर में चमारी अट्टापट्टू, निदा डार, कविशा दिलेरी और फातिमा सना को लिया है, बॉलिंग में यू उद्देशिका प्रबोधनी, सादिया इकबाल और सुगंधिका कुमारी और नसरा संधू को लिया। यहाँ पे एक चेंज कर सकता हूँ, उद्देशिका प्रबोधनी या फिर किसी एक बैट्समैन की जगह मैं किसको ले सकता हूँ। अगर इनोका रानावीरा खेलेगी तो फॉर श्योर लूंगा मैं। उसके अलावा इनोसी प्रियदर्शनी को भी मैं ले सकता हूँ, उसके अलावा तूबा हसन को भी ले सकता हूँ। यानी एक ये प्लेयर और एक जो टॉप और दो बैट्समैन हैं, इनमें से किसी एक बैट्समैन को ड्रॉप करके मैं एक एक्स्ट्रा दो एक्स्ट्रा बॉलर यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ, जिसमें इनोका रानावीरा हो गया, इनोसी प्रियदर्शनी हो गया या तूबा हसन हो गया, मेरी टॉप प्रायोरिटी मिलेगी, इनमें से कोई खेलेगी उसको ले सकता हूँ। अगर आप थोड़ा बहुत चेंज करना चाहते हो यहाँ पे आप सिद्रा अमीन को भी ले सकते हो। ये मैंने आपको पॉसिबल चेंज बता दिए, इसलिए मेरी फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिलेगी। इस अभी इस टीम में मैंने कप्तान जमारी अट्टापट्टू को बनाया, वाइस कप्तान निदा डार को बनाया, ये डेमो टीम फाइनल टेलीग्राम पे मिलेगी। तो ये मेरी तरफ से प्रेडिक्शन थी Pakistan women versus Sri Lanka women के बीच होने वाले women T twenty world cup के मैच नंबर दो की। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और एक चीज याद रखना, इस खेल के अंदर वित्तीय जोखिम है, आदत लग सकती है, सोच समझ के खेलना। धन्यवाद।